नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रजनीगंधा के पौधे के बारे में, यानी कि Tuberose plant के बारे में। दोस्तों, काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि हमारे रजनीगंधा का जो प्लांट है वह फ्लावर स्टिक जो है प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, अगर रजनीगंधा का पौधा जो है अगर फ्लावर्स प्रोड्यूस नहीं कर रहा है तो उसका कोई एक रीज़न हो यह कहना मुश्किल है। तो हम दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे क्या हमें care करनी चाहिए, कितनी धूप वाली जगह पर रखना चाहिए, कितने बड़े गमले में लगाना चाहिए और जो है क्या जो है पोट का साइज़ होना चाहिए, कैसी मिट्टी होनी चाहिए, क्या खाद देना चाहिए जिससे कि रजनीगंधा प्लांट जो है फ्लावर स्टिक प्रोड्यूस करे। और जो हूँ मैं आपको इस वीडियो में खाद का जो फ्लावरिंग अपडेट है वह भी शेयर करूँगा, तो वीडियो कंप्लीट आप वॉच करें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा मेरे इस Tuberose plant में आपको यहाँ पर फ्लावर स्टिक जो है निकलती हुई दिखाई दे रही है। एक यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो इस तरह से अभी जो करंट समय में है मेरे इस प्लांट में तीन फ्लावर स्पाइक जो है निकल रही हैं। मैंने दोस्तों इस बाल्टी में जो है चार टोटल मैंने जो है बल्ब लगाए थे Tuberose के नर्सरी से लाकर। तो दोस्तों मैंने नर्सरी से लाकर चार बल्ब लगाए थे रजनीगंधा के इस बाल्टी में। और हम बाल्टी के अगर साइज़ की बात करें तो ये जो बाल्टी है नौ बाई नौ की बाल्टी है। तो आप अगर रजनीगंधा के बल्ब लगाते हैं तो आठ इंच बड़े पोट या फिर दस इंच बड़े पोट या फिर बारह इंच बड़े पोट का जो है यूज कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं मिट्टी कैसी हमें रजनीगंधा के प्लांट को देनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों एक ये बल्ब वाला प्लांट है, इसके लिए मिट्टी जो है भुरभुरी होनी चाहिए, वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। इस मिट्टी में मैंने दोस्तों लिया था गोबर खाद, रिवर सैंड और गार्डन सोइल, तीनों को बराबर मात्रा में। इस तरह की मिट्टी जो है रजनीगंधा के प्लांट के लिए काफ़ी बढ़िया रहती है, जिसमें सिर्फ जो है पानी आसानी से ड्रेन आउट हो जाता है और हल्का मॉइस्चर जो है मिट्टी में रहता है। तो दोस्तों ये तो मिट्टी की बात हो गई। अब हम बात करते हैं गमला हो या फिर इस तरह की आप किसी भी टब बाल्टी का यूज करें तो उसके नीचे जो है ड्रेनेज होल आपने जो है ज़रूर बनाना है, क्योंकि दोस्तों अगर ड्रेनेज होल नहीं होगा तो Tuberose का प्लांट जो है, Tuberose का जो बल्ब है वो बहुत ही जल्दी सड़ जाएगा। इसलिए ड्रेनेज होल जो है आपको ध्यान रखना है इस तरह के बल्ब वाले प्लांट में कि हमेशा खुला होना चाहिए, ताकि जब भी पानी दें तो वो आसानी से पानी जो एक्स्ट्रा जो है ड्रेन आउट हो जाए और जो है प्लांट के हिसाब से ज़रूरत भर का मॉइस्चर जो है बाल्टी में मिट्टी में रह जाए। तो यहाँ पर दोस्तों रजनीगंधा के पौधे से फूल लेने के लिए हमने गमले के साइज़ की और मिट्टी की तो बात कर ली है। अब बात करते हैं हमें जो है कितने धूप वाली जगह पर रजनीगंधा के पौधे को रखना चाहिए। अगर आप दोस्तों गमले में जो है रजनीगंधा का प्लांट लगाते हैं तो कम से कम जो है पाँच घंटे की धूप आती हो ऐसे स्थान पर रजनीगंधा के पौधे को रखिए, यानी कि पार्शियल सन में तो आप रखिए ही रखिए। अगर आप जो है फुल सन में जो है नहीं रख सकते हैं, आपके छत पर जो है फुल डे की जो है सनलाइट नहीं आती है। और दोस्तों इस बार जो गर्मी पड़ रही है, हाई टेम्परेचर पड़ रहा है, तो ऐसे हाई टेम्परेचर में तो है आपको जो है रजनीगंधा के पोट को जो है दोपहर की तेज़ धूप से बचा कर ही रखना है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा।
आप इसको पार्शियल सन में ही रखिए इस बार जो गर्मी है उसकी वजह से, अदरवाइज आप फुल सन में रख सकते हैं अगर आपके यहाँ पर टेम्परेचर जो है चालीस से कम का रहता है। दोस्तों यदि फ्लावर स्पाइक जो है प्लांट में नहीं निकल रही है, साठ दिन से ज़्यादा का समय हो चुका है, वैसे मोस्टली जब हम बल्ब लगा देते हैं तो साठ से पैंसठ दिन में या फिर पचपन दिन में जो है फ्लावर स्पाइक निकलना शुरू हो जाती है, लेकिन ज़्यादा समय हो गया और नहीं निकल रही है तो आप जो है एक बार केमिकल फर्टिलाइज़र में जो है एन पी के उन्नीस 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 का जो है आप अपने रजनीगंधा के पौधे में ज़रूर प्रयोग करें। आप जो इस तरह से आधा ग्राम के लगभग, एक ग्राम के लगभग जो है एन पी के खाद लें और इस तरह से गमले के किनारे किनारे पर मिट्टी हटाकर डाल दें या फिर आप पानी में घोल कर भी डाल सकते हैं। आज से अठारह दिन पहले जो है मैंने इसमें यूज किया था, तब फ्लावर स्पाइक जो है नहीं निकली थी। अभी जो है लगभग अठारह दिन का समय कंप्लीट हो चुका है, तो मैं सेकंड टाइम जो हूँ इसका यूज कर रहा हूँ। तो दोस्तों जब आप रजनीगंधा का बल्ब या प्लांट एक बार लगा देते हैं तो पचास से साठ दिन हो जाएं या फिर सत्तर दिन हो जाएं, अगर फ्लावर स्पाइक नहीं निकले तो आप इस तरह के केमिकल खाद का यूज जरूर करें। दोस्तों बैलेंस एन पी के उन्नीस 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 आज से दस दिन पहले हमने इस tuberose plant में डाला था। दस दिन के बाद आप देख सकते हैं जो फ्लावर स्पाइक पहले निकली थी वो जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई हैं, जो तीन स्पाइक निकली थी। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आपको जो है चौथी फ्लावर स्पाइक भी यहाँ पर नज़र आ रही है, यानी कि जो हमने मेन चार बल्ब जो लगाए थे इस बाल्टी में, वो चारों ही बल्ब में जो है फ्लावर स्पाइक आ चुकी है रजनीगंधा की। और इस अपडेट में आप दोस्तों देख सकते हैं रजनीगंधा की चारों फ्लावर स्टिक जो है काफ़ी बड़ी हो गई हैं और जो है कुछ समय बाद ये जो फ्लावर स्टिक निकली इनमें फ्लावर ब्लूम होना शुरू हो जाएंगे। दोस्तों जो रजनीगंधा का प्लांट रहता है इसमें जो फ्लावरिंग है मई महीने से ही शुरू हो जाती है और सितंबर अक्टूबर मंथ तक इसमें जो है फ्लावर खिलते रहते हैं। तो दोस्तों आप इस तरह से जो है अपने रजनीगंधा के प्लांट में जो है फ्लावर स्पाइक ले सकते हैं अगर जो है काफ़ी लंबे समय से फ्लावर स्टिक नहीं निकली है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करके पूछिएगा, जितनी जल्दी होगा रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। Thanks for watching, happy gardening.